नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त एडवर्ड। आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल hindidevtuts पर। और आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि अगर आपने go daddy से 99 रुपीज़ में domain खरीदी है या बिना ऑफर में आपने domain खरीदी है और आपने गलती से hosting कहीं और ले लिया या जानबूझ के आपने किसी और कंपनी से किसी और के पास से hosting खरीद लिया, तो अब प्रॉब्लम आती है कि आप अपने go daddy के domain को या फिर domain भी आपने किसी भी कंपनी में लिया हो, प्रोसेस और कॉन्सेप्ट सेम होता है, करने का तरीका थोड़ा बहुत इधर उधर हो सकता है, चाहे आप बिग रॉक से खरीदो चाहे go daddy से, लेकिन ज़्यादातर लोग और हम अपने स्टूडेंट को हमेशा go daddy से खरीदने के लिए बोलते हैं क्योंकि ये अच्छा कंपनी है, हिंदी में भी आपको सपोर्ट देती है और 99 रुपीज़ में आपको डॉट कॉम domain आप देख सकते हैं, 99 में डॉट इन domain और डॉट शॉप domain भी 199 में आपको मिल जाता है। इसलिए हम लोग सारा चीज़ go daddy से खरीदने के लिए बोलते हैं। और अगर आपने go daddy से domain ले लिया है और hosting कहीं और से लिया है तो आप कैसे दोनों चीज़ों को लिंक करेंगे, आप domain के साथ में hosting को कैसे लिंक करेंगे, वो इस video में मैं आपको बताऊंगा। उसके लिए सबसे पहले आप go daddy का जो भी ये आपका आईडी पासवर्ड है उसको डाल के आप यहाँ से लॉगिन कर लें। मैं फ़िलहाल लॉगिन में हूँ एक अकाउंट में, ये मेरा मित्र का, हमारे एक मित्र हैं जिनका अकाउंट है, बस आप लोगों को दिखाने के लिए मैं यहाँ पे लॉगिन किया हूँ कि कैसे Name server change किया जाता है। क्योंकि अगर आपको अपना domain को किसी भी hosting के साथ अगर आपको लिंक करना है तो बस आपको उसका Name server change कर देना है। तरीका बहुत है, लेकिन Name server का जो तरीका है वो सबसे ईजीएस्ट और आसान है। तो सबसे पहले आपको go daddy में लॉगिन करना होगा, जहाँ पे मैं लॉगिन हूँ। आप यहाँ पे लॉगिन नहीं होंगे तो आपको लॉगिन का बटन आएगा, आप लॉगिन कर लो। लॉगिन करने के बाद में जहाँ आपका यूजर नेम दिखाएगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं, वहाँ पे क्लिक करना है आपको और उसके बाद में आपको my product पे जाना है। ठीक है, आप ऐसे क्लिक करके my product पे जा सकते हैं। यहाँ पे देखिए my product होगा, आप my product पे जाएंगे। ओके, my product पे जाने के बाद में आपको इस तरह से दिखाएगा, आपका नाम दिखाएगा और आपका domain और जो भी प्रोडक्ट आपने खरीदा होगा वो दिखाएगा। तो यहाँ पे आपको domain पे क्लिक करना है। तो domain पे क्लिक करेंगे तो आप जितने भी domain खरीदे होंगे वो सारा दिखाएगा। तो ये जो हमारे मित्र हैं, इन्होंने चार domain यहाँ पे खरीद के रखा है इस अकाउंट पे। उनके पास और भी domain है, लेकिन फ़िलहाल वो ये चार domain को यूज कर रहे हैं। तो अब यहाँ पे चार domain यूज किया हुआ है, तो यहाँ से मैं किसी एक का आपको Name server change करके दिखाऊंगा। और जिनको पता नहीं है कि हमने जिनको सीखना है hosting और जो अभी प्रैक्टिस करना चाहते हैं hosting, उन्हें हम लोग पाँच सौ रुपये में एक साल के लिए hosting प्रोवाइड कराते हैं। तो मैंने एक पैकेज बनाया था, उसका मैं लिंक करके आपको दिखाऊंगा।
तो चलिए ठीक है, और ये ये जो पैकेज है ये इनका प्रीमियम पैकेज है, ठीक है, और पाँच सौ रुपये वाला नहीं है, लेकिन प्रोसेस सेम है। कोई भी hosting हो, कितना भी पैसा का हो, कोई भी पैकेज हो, आपको लिंक करना है तो बस Name server change करना है। तो ठीक है, जो domain का आपको Name server change करना होगा और domain का साइड में आप देखेंगे यहाँ पे domain सेटिंग लिखा है, बस आपको वहाँ पे क्लिक करना है। ठीक है, domain सेटिंग में आप जाएंगे और क्लिक करेंगे तो आपको एक नया पेज खुलेगा। यहाँ पे एक नया पेज खुलने वाला है, थोड़ा सा वेट करते हैं हम लोग, थोड़ा सा स्लो चल रहा है नेट यहाँ पे। ठीक है, तो आप देख सकते हैं आपको इस तरह से सारा लिस्ट दिखाएगा, और अगर आपके पास एक domain है तो एक ही दिखाएगा और वो पेज खुल जाएगा। तो यहाँ पे चार domain है इसलिए लिस्ट दिखा रहा है, किसका सेटिंग करना है पूछ रहा है, तो मैं यहाँ पे सारे डाटा डॉट कॉम है उसे क्लिक करूँगा। तो अब मैं सारे डाटा डॉट कॉम को क्लिक कर रहा हूँ। ठीक है, तो पहले देखते हैं कि ये domain में अभी है क्या। ओके, तो हम इसे कॉपी कर लेंगे और यहाँ पे देखते हैं कि यहाँ पे अभी फ़िलहाल क्या है। तो इस साइट को अगर हम लोग खोलेंगे तो यहाँ पे जो भी होगा वो हमें दिखेगा। ठीक है, अब हम लोग देखते हैं कि यहाँ पे दिखा रहा है कि go daddy से ये वाला खरीदा गया है और इसमें कुछ नहीं है, देख सकते हैं आप लोग कुछ नहीं है। तो इसे हम लोग एक hosting के साथ में लिंक कर रहे हैं, वो मैं आपको करके दिखा रहा हूँ। तो उसके लिए Name server change करना है। तो चलिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे नीचे जाएंगे, आपको देखिए Name server का एक ऑप्शन मिलेगा। ठीक है, ये वाला सेटिंग में Name server का ऑप्शन आपको मैनेज पे क्लिक करना है और ये जो Name server गिरा है इसे चेंज करना होगा। तो अब हम लोग इसे कस्टम में सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद में एंटर कस्टम Name server आपको क्लिक करना है। ठीक है, तो आप जिसी से भी hosting लिए होंगे, जिस कंपनी से भी hosting लिए होंगे, आपको दो Name server मिनिमम मिला होगा, एक एन एस वन एक एन एस टू। आपको बस यहाँ पे पेस्ट करना है। ठीक है, तो मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। मैं इस तरह से, सॉरी मुझे Name server लाना पड़ेगा। ठीक है, तो आप अपने जीमेल पे जाएंगे और जीमेल पे आपको जहाँ पे सी पैनल का डिटेल्स मिला होगा, ठीक है, वहाँ पे आपको जहाँ पे भी आपको सी पैनल का डिटेल्स मिला होगा वहाँ पे आपको Name server भी मिला होगा। तो वहाँ से आप अपना Name server को कॉपी कर लें। ठीक है, आप जिससे भी hosting लिए होंगे या फिर जिससे आपने परचेस किया है तो आपको सी पैनल के साथ एक Name server भी मिलेगा, उसे आप कॉपी कर लें और उसके बाद में आप domain सेटिंग में जाएंगे और यहाँ पे आप अपना Name server डाल देंगे। ठीक है, और दूसरा वाला भी Name server यहाँ पे डाल देंगे, एक एन एस वन होगा एक एन एस टू होगा। अब यहाँ पे हम लोग ओके पे क्लिक करेंगे Name server डालने के बाद। ठीक है, और उसके बाद में सेव पे क्लिक करेंगे और उसके बाद में आपको दिखा रहा है सेट Name server, ये ओके हो चुका है। अब हम लोग फिर से domain पे जाएंगे, ऑल domain पे क्लिक करेंगे और चेक करेंगे कि सेट हुआ है कि नहीं। तो आप देख सकते हैं सारे डाटा डॉट कॉम का मैं चेंज कर रहा था, अब हम उसे क्लिक करेंगे और अब हम चेक करेंगे कि उसका चेंज हुआ कि नहीं। और आप देख सकते हैं ये नया वाला Name server डल चुका है। तो अब चलिए हम लोग जो साइट है इसे पिकअप करने के लिए, नया hosting में जाने के लिए पाँच मिनट से लेके चौबीस घंटा तक का टाइम लगता है, डिपेंड करता है ये। तो हम लोग रिफ्रेश करते हैं और अगर सही चल रहा होगा तो यहाँ पे आपको एक ब्लैंक पेज दिखेगा। तो ये थोड़ा सा टाइम लग रहा है, थोड़ा टाइम लग रहा है, इसलिए अभी ये पिकअप लिया नहीं है। मैंने आपको बोला था कि आपको कम से कम पाँच मिनट से दो घंटा या चौबीस घंटे तक मैक्सिमम और मैक्सिमम अड़तालीस घंटे तक टाइम लग सकता है। तो आप देख सकते हैं कि लगभग मैंने छः से सात मिनट वेट किया और फिर से जब मैंने चेक किया तो ये पिकअप कर लिया है। आप देख सकते हैं और ये इंडेक्स ऑफ दिखा रहा है, बिल्कुल ब्लैंक दिखा रहा है, सारे डाटा डॉट कॉम आप देख सकते हैं यहाँ पे। अब मैं चाहूँ तो इसका सी पैनल खोल सकता हूँ। तो मैंने आपको कहा था कि ये दो मिनट से लेके, ठीक है, दो मिनट से लेके फोर्टी एट आवर्स तक टाइम ले सकता है कि आप किस किस कंपनी का डोमेन और hosting को लिंक कर रहे हैं, ये उनके ऊपर डिपेंड करता है। हमारा यहाँ hosting मैंने प्रोवाइड किया था और जो हमारे मित्र हैं उन्होंने go daddy से लिया हुआ है, तो ये पाँच से छः मिनट के अंदर में, उससे पहले ही हो गया था, लेकिन मुझे फिर से रिकॉर्डिंग ऑन करने में थोड़ा टाइम लग गया। और यहाँ पे हम लोग इसका सी पैनल भी जाके देख सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे सी पैनल का आईडी पासवर्ड देके हम लोग सी पैनल पे घुस सकते हैं। तो इस तरह से आप अपना Name server चेंज कर सकते हैं। तो होप ये आपको हेल्प करेगा और काफ़ी लोगों को डोमेन और hosting ज्वाइन करने में बहुत प्रॉब्लम होता है। तो अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक और कमेंट और शेयर ज़रूर करें। और अगर आप ये वीडियो काफ़ी दिनों से देख रहे हैं हमारा चैनल, तो अभी हमने अपना जो चैनल है उसे नया किया है कुछ नए वीडियो के साथ में, और अभी जो नए वीडियो आएंगे वो नए चैनल पे आएंगे। hindidevtuts प्लस उसका नाम है। आपको हमारा जो hindidevtuts चैनल है वहीं पे नीचे जाएंगे तो आपको मिल जाएगा चैनल पेज पे hindidevtuts प्लस, और नए एपिसोड सीरीज और ई कॉमर्स के ट्यूटोरियल्स, पीएचपी के नए ट्यूटोरियल्स, एचटीएमएल और सीएसएस के ट्यूटोरियल्स और जावास्क्रिप्ट के ट्यूटोरियल्स आपको इस चैनल में मिलेंगे। फिलहाल हम लोग मूव कर रहे हैं, थोड़ा सा टाइम लगेगा और कुछ लोग आने के बाद में हम लोग वहाँ पे वीडियो डालना चालू कर देंगे। तब तक hindidevtuts ऐसे ही चलते रहेगा और ये hindidevtuts कभी डिलीट नहीं होगा। हम लोग सबको hindidevtuts प्लस में काम करेंगे, लेकिन hindidevtuts रहेगा, आप लोग यहाँ भी वीडियो देख पाएंगे। तो इसी के साथ मैं आपसे विदा लेना चाहूँगा। आपका होस्ट और दोस्त एडवर्ड। बाय बाय दोस्तों।